गुजरात में कल शाम के पाँच बजे से आज शाम के पाँच बजे तक कोविड 2019 के कुल 308 पॉजिटिव केसेस आए हैं। आज तिरानवे नाइन्टी थ्री जितने लोग बिल्कुल उनकी चिकित्सा, उनकी जो ट्रीटमेंट थी, अच्छे से संपूर्ण रीते संपूर्ण तौर से पूरा होके वो वापस घर जा रहे हैं, डिस्चार्ज होके। और आज जो उनकी चिकित्सा दरमियान चार ऐसे लोग हैं कि जिनको प्राथमिक कारण कोविड 2019 का संक्रमण था, उनका दुखद अवसान हुआ है। और 12 ऐसे लोग हैं कि जिनको पहले से अन्य बहुत गंभीर बीमारी भी थी और इस वजह से रोग प्रतिकारक शक्ति कम होने के कारण ये संक्रमित होके इनका भी दुखद अवसान हुआ है। आज जो पॉजिटिव केसेस हैं अहमदाबाद में 234 जितने हैं और इस तरह से सूरत में 31 और वडोदरा में 15 हैं, बाकी अन्य जिलाओं में भी केसेस हैं। आणंद में 11 केसेस हैं। अब तक कुल पॉजिटिव केसेस चार हजार बयासी, वेंटिलेटर पर अभी जो एक्टिव पेशेंट्स हैं उनमें से 34 ऐसे लोग हैं जो क्रिटिकल हैं, वेंटिलेटरी केयर पर हैं। 3,324 ऐसे लोग हैं कि जो स्टेबल हैं और 527 ऐसे लोग हैं आज तक कि जो डिस्चार्ज होके वापस घर जा चुके हैं। और इसमें अभी तक जो, जो कुल टेस्ट किए गए हैं उनसठ हजार चार सौ अट्ठासी, fifty nine thousand four eighty eight, और अभी तक जो पॉजिटिव आए हैं जैसे अभी कहा गया 4082, इस तरह से इसकी विगत है। और आज जो डिस्चार्ज होके बड़ी संख्या में, बड़ी पैमाने में जो वापस गए हैं, अहमदाबाद के 22 लोग हैं ऐसे। इसी तरह से बड़ी संख्या में नर्मदा के 9 जन हैं, सूरत के 20 और वडोदरा के 29 लोग हैं जो बिल्कुल ठीक होके वापस गए हैं। और आज अच्छी खबर ये भी है कि हमारे तीन ऐसे जिले पोरबंदर, जामनगर और मोरबी के जहां पहले पॉजिटिव केसेस थे, लेकिन आज के दिन पर एक भी एक्टिव केस नहीं है। आज सवेरे इन सब जिलों के टीम्स के साथ, वहां के माननीय मंत्रीश्रियों के साथ कैबिनेट की मीटिंग में हमारे माननीय सीएम साहब और माननीय डेप्यूटी सीएम साहब ने भी इस चीज की बात की। ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन वहां की पूरी टीम जनता सहित वहां के सभी लोगों की एक जिम्मेवारी ये भी है कि ये जो हमारी सिद्धि है इसे हमें सस्टेन करना है, इसको हमें बनाए रखना है और बिल्कुल हम सबको पॉजिटिव रहना है और जितने भी सिंपल सुरक्षा के जो नीति है, नियम है, कवच है, उसे अक्षरशः पालन करना है, अनुपालन करना है, जिससे कि हम संक्रमित न हों। और खास हमारे यहाँ जितने भी हमारे बुजुर्ग लोग हैं या जितने अन्य गंभीर बीमारी से जो लोग पहले से जिनको तकलीफ है, उनकी खास खास हमें ख्याल रखनी चाहिए, उनको बिल्कुल एक्सपोज न करें संक्रमण के साथ। और ऐसे करेंगे तो बिल्कुल हम लोग एक धीरज के साथ, धैर्य के साथ हंड्रेड परसेंट कोविड की लड़ाई में कोविड को नेगेटिव प्रस्थापित कर सकते हैं और हम पॉजिटिव रह सकते हैं। इसी तरह से अभी तक हम जानते हैं कि गुजरात में अमरेली, देवभूमि, द्वारका और जूनागढ़ जिले में भी एक भी केस पॉजिटिव नहीं आया है। ये ज़रूर अच्छी बात है, लेकिन हम चाहेंगे कि इसी रिकॉर्ड को हम बिल्कुल बनाए रखें और इसमें आप सबका योगदान बहुत ज़रूरी है। और आज एक और ख़ास बात कहना चाहेंगे कि इस महीने के शुरुआत में 9 तारीख को हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री की अध्यक्षता में और माननीय डेप्यूटी सीएम साहब नितिन पटेल साहब की भी उपस्थिति में एक बहुत ही अहमियत वाली महत्व की एक मीटिंग हुई थी। सभी मेडिकल फ्रेटर्निटी के जो आगेवान हैं, लीडर्स हैं, उन सब के साथ, और तब ये तय किया गया था कि रोज़ाना उनके जो छोटे-मोटे प्रश्न हैं उसके लिए भी, लेकिन इस एक समस्या की जो एक गंभीर एक स्थिति अभी एक अभूतपूर्व परिस्थिति हमारे देश में, हमारे राज्य में है, तब इन सभी जो मेडिकल फ्रेटर्निटी के डॉक्टर्स हैं, लीडर्स हैं, सभी अपना ओपीडी, आईपीडी वगैरह का काम भी बिल्कुल राबिता की तरह अच्छी तरह से शुरू कर पाएं, उसके लिए उनको जो जो भी सुविधा करनी थी वो सब हमने करके दिया है। जैसे उन्हें पीपीईज की ज़रूरत थी उसका भी प्रावधान किया था। अब ऑन अ कॉस्ट निःशुल्क धोरण पर भी दिए गए थे, फ्री ऑफ कॉस्ट, और अब कॉस्ट प्लस बेसिस पे, पे भी सरकार दे रही है उनको। इसी तरह से उनको एक भय था और कई ऐसे केसेस हो रहे थे कि लोग उनके ऊपर आक्रमण करते थे, इसको भी बिल्कुल सरकार ने इसके सामने पुलिस डिपार्टमेंट ने बहुत ही स्ट्रांग जिलों के टीम्स ने एक्शन लिया है, पुलिस की फौजदारी केसेस भी दाखिल किए हैं, एक्शन पासा तक का भी गुनाह दाखिल किया है। यही नहीं, उनकी ये भी ज़रूरत थी कि हमारे अगर लोग आएँ तो उनको पासेस वगैरह की ज़रूरत हो, पैरामेडिकल स्टाफ डिस्पेंसरी तक, क्लिनिक तक, हॉस्पिटल तक आए, ये सभी प्रावधान की गई है। और अभी कल दो और चीज़ों का एक बहुत महत्वपूर्ण निर्णय लिया है कि अगर किसी हॉस्पिटल या क्लिनिक में कोई पॉजिटिव केस, अ, जाने, जाने में अगर आ भी जाए तो बस उस एरिया को सैनिटाइज करके अगर वहाँ के डॉक्टर्स पीपीई किट्स पहन के प्रोसीजर कर रहे हैं तो उस हॉस्पिटल को बंद करने का कोई आदेश नहीं किया जाएगा। सैनिटाइज कर से करके फिर से वो अपना काम शुरू कर सकते हैं। इसी तरह से एक और कल डिसीजन लिया गया है कि जिस तरह से आईसीएमआर के गाइडलाइंस हैं उसके मुताबिक अगर स्वेच्छा से हॉस्पिटल और पेशेंट्स को कोविड 2019 की टेस्टिंग प्राइवेट लेबोरेटरी से पेमेंट के तौर पर करानी हो तो वो बिल्कुल कर सकते हैं, और अगर वो करके ऑपरेशन करना चाहें, प्रोसीजर्स करना चाहें तो बिल्कुल उसको छूट दी जा रही है। तो ये सब करने के बाद सरकार ज़रूर अपेक्षा रखती है कि जितने भी हमारे डॉक्टर्स हैं, हमेशा आप सबका एक समाज के प्रति, मानवता के प्रति आप सबकी एक भावना रही है, रहनी चाहिए और वाकई में यही सही एक धर्म होता है डॉक्टर्स का। और हम अपेक्षा रखेंगे कि आप सब जल्द ही अपने ओपीडीज, आईपीडीज, काफ़ी सारे लोगों ने खोल भी दिया है। जैसे नॉर्थ गुजरात के डॉक्टर अनिल नायक ने आज कहा लगभग सभी एरियाज में खुल गए हैं। ये भी कल आपके सामने भी प्रेस में ऐसे जो अच्छा काम जिस जिस डिस्ट्रिक्ट्स में हुआ है उनके ऑफिस बेयरर्स भी अपनी बात और अपनी आह्वान यहाँ पर रजू करेंगे। तो इस तरह से हम चाहते हैं कि सभी हमारे आईपीडीज, ओपीडीज प्राइवेट सेक्टर के भी शुरू हो जाएं। और इसके अलावा एक आज खास एक पॉजिटिव स्टोरी हम ये भी कहना चाहेंगे कि हमारे एक डॉक्टर कार्तिक परमार हैं जो बीजे मेडिकल कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर मेडिसिन के हैं और ये गांधीनगर में ही उनका बचपन भी यहाँ था, एनएचएल में उन्होंने एमबीबीएस किया, एक साल अमेरिका में भी काम करके भारत के प्रति प्रेम ने उन्हें वापस यहाँ खींच के उनको उसे उन्हें ले आए। और अभी वो हमारी पूरी जो कोविड हॉस्पिटल है उसमें एक ट्रू सच्चे हीरो की तरह सवेरे से रात तक वहाँ अविरत काम कर रहे हैं। उनके पेशेंट से भी उनकी एक बहुत अच्छी लगाव है और हम शेयर कर रहे थे रोज हमारी जो टेलीमेंटरिंग होती है उसमें भी ऐसे अलग अलग फिजिशियंस, मेडिसिन के डॉक्टर्स, इन सबको हम वीडियो कॉन्फ्रेंस और टेलीमेंटरिंग के माध्यम से भी मिलते हैं। तो कार्तिक भाई ने ये भी कहा कि उनके जो पेशेंट्स हैं काफ़ी बहुत प्रेम है, इनकी जो टीम्स जो उनकी देखभाल करती है, जो उनकी चिकित्सा करती है, वो ये भी कहते हैं हमें घर जाने का मन नहीं है, आप सबका इतना यहाँ पर भाव है, प्रेम है, लेकिन हम चाहते हैं कि जल्दी एक कॉन्फिडेंस भी सबको है, आत्मविश्वास है कि हम जल्दी अच्छे हो जाएं और अपने अपने घर, अपनी दुनिया में वापस चले जाएं। इस तरह से बहुत सारे हमारे हेल्थ के टीम मेंबर्स दिन रात मेहनत करके बहुत उम्दा काम कर रहे हैं, उन सबको भी हम अभिनंदन देते हैं। लेकिन आप सबको भी अभिनंदन देते हैं कि आप सब इस कोविड 2019 की लड़ाई में आपका योगदान दे रहे हैं। लेकिन ये और भी धीरज से, हम एक स्वेच्छा से, न के ऊपर से लॉकडाउन है इस वजह से, पर इसे हमें आत्मसात करके हर एक व्यक्ति को लॉकडाउन के नियम, अगर कल ये लॉकडाउन के नियम खुले जाएंगे तो भी पूरे काफ़ी महीनों तक इसे हमें बरकरार रखना है। खुद एक डिसिप्लिन होनी चाहिए, सुरक्षा कवच, जिससे कि संक्रमण न बढ़े, खास करके एल्डरली लोगों का ख्याल रखना है। मोबाइल पर आरोग्य सेतु नाम की जो ऐप है इसे हम सबको डाउनलोड करना है। माननीय हमारे जो प्रधानमंत्री जी है उन्होंने भी आह्वान किया है और गुजरात में बावन लाख जितने लोगों ने किया है, लेकिन अब हम चाहते हैं कि सभी लोग इसको जल्द ही जल्द अपने मोबाइल्स में डाउनलोड करें। तो इस तरह से आज की परिस्थिति है। नमस्कार।